कववे का मनुस्य के सर पर पंजे मारना क्या होता है? यह आप सभी के मन में बहुत सारे सवाल उठ रहे होंगे तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि कववे का मनुस्य के सर पर पंजा मारना अच्छा होता है या फिर बुरा होता है आप लोग जो है देख रहे हों अनेस्ट लाइव मोटिवेसंस चैनल यूट्यूब चैनल जहां पर आप लोग को बहुत सारी बाते बताई जाती है तो यहां पर पुरानी बातों के हिसाब से बात करें तो कववे का सर पर मारना अपसकुन माना जाता है लेकिन आपको हम बताते हैं कि इससे अगर कोई किसी के सर पर कववा अगर मार के चला भी जाता है तो उसको अपसकुन मारना बहुत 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 होता है अगर आपकी मौत की जूड़ी कवर सुनकर आपके रिष्टेदार आदि एक आसू भी बहा देते हैं तो आपकी सभी समस्या समाप्त हो जाती है और एक तरह का अंदविश्वास भी हो सकता है यह बात पुर्ण रूप से हमारे कहने का यहतात पर है कि यह एक तरह का अपसकुन ही है ऐसा हमें समझ में आता ही है तो हम अपने घरों में यह बात बच्पन से सुनते आ रहे हैं कि छट पर कववा बोलने से रिष्टेदार आते हैं मेहमान आने के संकेत भी होता है कभी-कभी यह बात भी पूरी तरह से सही साबित भी हो चुकी है और ऐसे में कववा अगर सर पे आकर के मार के चला जाए तो इस बात को हम कैसे भूल सकते हैं तो कववा आपको अगर मांस की रोटी, मांस या फिर रोटी का टुकड़ा, फल का टुकड़ा या कोई भी चीज़े लेता हुआ अगर आपको दिखाए देता है तो आप उसकी सफलता के करण मानते हैं और यह जेनरली सब के साथ होता है तो यहां पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अपसकुन और सकुन दो तरह के होते हैं क्योंकि हर सिक्के का भी दो पहलू होता है तो इस जगह पे कववे का सर पे मारना सकुन है या फिर अपसकुन है तो इसमें मैं आपको यही बताना चाहूँगा यह एक अब सकून माना जाता है क्योंकि बड़े बुजरुग यही बताते हैं लेकि इसको सकून बनाने के लिए लोग क्या करते हैं कि अपने ही स्थिति का जो है लोग गलत अफ़वा फेराते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया था कि रिष्टेदारों को, कलीक्स को, को अपनी ही मौत की गलत नीज देते हैं और ऐसा इसलिए करते हैं कि आप पर आने वाली सभी तरह की जो है प्रोब्लम्स दूर हो जाए और ऐसा उचीत भी माना जा सकता है है ना तो इसलिए कहा गया है कि गलत जो है नीज अगर आप फेराते हो तो इसके बाद किसी के भी आँखों से एक आशू भी अगर आ जाता है तो आपके उपर जो भी अपसकून है वो सकून में कनवर्ट हो जाता है मतलब बदलाव आ जाता है और आप नॉर्मल जो है लाइफ को जी पाते हो तो यह वीडियो आपको कैसा लगा बतारा नीचे कॉमेंट करके और फिलहाल आज लिए बस इतना ही क्योंकि आज मैंने आपको बताया कि कववे का सर पर मारना सकून होता है या फिर अपसकून होता है